हलो फ्रेंड़्स सुवागत है अपका मेने चैनल में और दोस्तों कैसे हैं आप तो आपतब को आने वाली नवर्श की बहुत बहुत शुपकांमनाई तो चलिए आज बनाते हें सूपर फुड्स के मुकवास हां दोस्तो यह सारे सूपर फुड्स है तो इनके मुकवास बनाना मैं आपको बताओंगी तो दोस्तो यह specially सरदी के लिए ही है तो ingredients देख लेते हैं तो ये green color के बड़े बड़े साइस के जो बीच दिख रहे हैं ये है कद्दू के बीच तो ये 50 ग्राम लिया है मैंने साथ में ये white color के बीच खर्बूज के बीच है तो ये भी 50 ग्राम है ये दोनों 50 ग्राम और साथ में ने ये 2 कटोरी अलसी लिए है तो दोनों 50 ग्राम यानि ये 100 ग्राम है तो दोनों मिल देख 200 ग्राम हो गए और ये है वन टी स्पूल कलोंजी के बीच तो कलोंजी भी बहुती फाइदेमंद है यह सब आपको पता ही होगा तो इस तरह से काले कलर के तिल जैसे बीज होते हैं पर यह तिल बहुत बड़ा होता है यह बहुती छोटे दाने होते हैं तो साथ मैंने लिया है दो टीस्पून मेथी के दाने तो इसमें टेस्ट आये इसलिए मैंने लिया है काला नमक वन टीस्पून और साथ में आमचूर पौडर तो इससे टेस्ट अच्छा आएगा इसका और इसे बना के एक से दो महीने आपाराम से रखकर खा सकते हो तो इसे हमें रोश्ट कर लेना है तो इसे बनाने से पहले मैं आपको इन सब के बारे में थोड़ी से जानकर ही दूँगी तो इन पांच तरह के सुपर फूर्ड में बहुत साधा कॉंटिटी में कैल्शियम, प्रोटीन, विटेमिन, बहुत सारा पोशक तत्व है तो इस तरह से आप खाओगे तो सच में आपका हेल्थ बहुत बढ़िया बनेगा तो फ्रेंड्स ये आप सर्दी में ही खाईए क्योंकि इस पर मैंने अलसी डाला है तो अलसी की जो होती है वो गरम होती है तासीर तो इसलिए आपको ये सर्दी में ही खाना है तो आप इसे गर्मी भी खा सकते हो पर आपको अलसी को हटाना होगा क्यूंकि अलसी बहुत गरम होती है तो अलसी खाने से हार्ट अटेक की मात्रा संभावना भी कम होती है ऐसा माना जाता है तो जिनको मोटा पा है वो भी अलसी खा सकते हैं उनकी मोटा पा भी कम होती है तो इस अलसी खाने से cancer की मात्रा भी cancer होने कि जो मात्री होथी है वो भी कम होती है ऐसा बोलते हैं। है तो दोस्तों अलसी में omega-3 की मात्रा बहुत ज्यादा होती यह जो किसी भी接ge-table में नहीं मिलता, एक मिलता है सब्जा में दूसरा अलसी में उसे छोड़कर आप फिश में मिलता है जो 9 वेश खाते हैं उनको मिलता है उमेगा-3 बाकी इससब को छोड़कर सिर्फ अलसी और सब्जा में ही उमेगा-3 मिलता है तो मैंने यहाँ पर कड़ाई रख दिया है तो इसमें मैंने डाला है भी ही कर्भूज के बीज और साथ में कर्दू के बीज तो इन्हें हमें रोस्ट कर लेना है तो इन्हें कम से कम 3-4 मेट आप रोस्ट कर लीजिएगा ताकि यह जल्दी खराब ना हो तो रोस्ट करने से इनकी लाइफ बढ़ जाती है तो आप 2 महिने तक रखकर खा सकते हैं तो मैंने कलोंजी को भी रोस्ट कर लिया है और जो अब मेतिताने देख रहे हैं इनको भी रोस्ट कर लेंगे तो देखिए अभी यह फटने लगे हैं तो इस तरह से बिल्कुल फटने तक हमें रोस्ट कर ले रहे हैं तो उनको भी रोस्ट कर लिया है मैंने तो अभी मैंने डाल दिया अलसी को तो अलसी में थोड़ सा पानी डालेंगे ताकि यह जल्दी ना जले क्योंकि यह जल्दी नहीं फटते तो इसलिए में पानी डाल दिया तो यह जल्दी नहीं जलेंगे और अच्छी तरह से यह रोस्ट होंगे तो इसलिए आपको इसमें पानी ज़रूर डालाता जाहिए दो या तीन भूल तो इसमें मैं काली नमक और आमचुर पॉडर डाल के और मिक्स करके अच्छी तरह साई में रोस्ट कर लेना ही तो फ्रेंड्स इसमें पहुत जादा फाइबर कांटेट होना है और डायाबेटिस को खतम करने की शमता भी इसमें होती है तो इसलिए आप आपसी जरूर खाईएगा किसी भी रूप में खाईएगा और साथ में कलोंजी तो बहुत ही फाइदे मंद है हेल्प के लिए तो कलोंजी में होता है आयरन, सोडियम, कैल्शियम, प्रोटेशियम और फाइबर तो इन सारे वीजो में बहुत जादा फाइबर प्रोटेशियम, कैल्शियम, प्रोटेशियम और कोशल तक में बहुत जादा है तो देखिए अभी यह फटने लगे है तो इस तरह फटने तक हमें इसे रोस करना है तो यह हो चुके हैं दोस्तों तो अब हम ग्यास को आप कर देते हैं और इसमें मैंने सारे फूट्स को मिक इसे अच्छतर से मिक्स करके थोड़ा थंडा होने देते हैं थंडा होने के बाद इसे हम एक बॉटल में भरके रख देंगे और आप इसे दिन में जब आप खाना खाते होना खाना खाने के बाद इसे एक चमच मुखवास की तरह ले सकते हैं तो आप दिन में तीन टाइम या फिर दो टाइम आपकी जरूरत के हिसाब से या फिर आपकी पसंद के हिसाब से आप खा सकते हो पर एक एक टीस्पून ही आप खाईएगा तो फ्रेंज कैसी लगी आपको यह हमारी वीडियो हमें जरूर बताएगा अगर आपको अच्छे बहुत बहुत धन्यवादोसों